राम राम सारे भाइयाने कल है IPL का 11 वाटी 20 मैच्च LKN वर्सिज PBKS साड़े 7 बजे इस वीडियो में आपको मैं दूँगा ग्रेंड लिग के कैप्टन वाइस कैप्टन मीनी जीयर के कैप्टन वाइस कैप्टन दो तिन मेंबर के सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन वीडियो को स्टार्ट करते हैं और भाइ टेलिग्राम से जुड़ जाओ अभी आपको मैं टेलिग्राम में लेकर चलता हूँ यह अपना टेलिग्राम है दूःन फेंटेस्याउस इसमें जुड़ जाओ क्योंकि फाइलल टीम आपको यहाई प्रमिलेगी और भाइ अच्छी अच्छी वीडियो में डालता रहता हूँ यह आपर देखो संडे कमेंट बोक्स यह भी वीडियो में यह आपर डालता रहता हूँ तो जुड़ जाओ भाइ टेलिग्राम में लिंक दे रहाख है वीडियो डिस्क्रिशन बोक्स में इंडियन प्रिमेर लीग दोजार चोविस LKN वर्सिज बीबिकेस मैच नंबर ग्यारा ये मैच कल है साड़िस साथ वजे वेन्यू है बारत रतन श्री अटल भीहरी वाज परी इकाना किरिकेट स्टेडियम लखनाव पिछ रिपोर्ट देखो है पहले यहाँ पर स्पिनरों का बोल बाला था रन कम बनते थे लेकिन थोड़ा बहुत चेंज गया पिछ में और इसको न्यूट्रल बनाया गया है बल्ले बाजो के लिए और गेंद बाजो के लिए तो भई आब देखते हैं LKN की प्लेंग लेउन सबसे पहले हैं लोकेस राहूल जिनोंनी लाश्ट मैच में अठाउन रन बनाये थी क्वंटन डिकोक चार देवदत पाडिकल जीरो आईउस बदोनी एक दीपक हुड़ा थबिस निकोलस पूरन नोट आउट चोसट मारकस टोनिस तीन कुरूनल पांडिया तीन रवी विश्णोई नववीन और महसिन खान इनकी बैटिंग नी यही इंपक्ट में देख लो दीपक हुड़ा यस ठाकूर दीपक हुड़ा सिर्फ बैटिंग करेंगे और यस ठाकूर बोलिंग करेंगे तो देखो भाई यह नेकी बैई इंपक्ट प्लेइर यही होंगे हर मैच में चेंज होते रहते हैं बोलिंग देख लेते हैं नवी नुलक दो विकेट रवी विश्णोई एक महसिन खान एक यस ठाकूर को कोई विकेट नी आईस बदोनी ने एक और किया था तीन और किये थे यस ठाकूर ने अब देखते हैं पंजाव की प्लेंग लेओन यह देखो च्यार और नवी नुलक च्यार और विस्णोई च्यार और महसिन खान च्यार और कुर्णल पांडिया इन में चे तीन इसने किये थे और यह एक और किया था आईस बदोनी ने मैंने भई कुर्णल पांडिया का नाम लिख दिया है पहले नहीं लिख था सिखरदवन 22 और 45 जोनी 9 और 8 परब सिमरन सिंग 26 पत्चिस सैम करन 63 सीवीसी का बढ़िया ओप्सन है और बोलिंग भी करने वाला है जीते सरमा 9 27 लियाम लिविंश्टन 38 और 17 ससांक सिंग 21 हर प्रित बरार यह आउट ने वे तक यह भी भूल चुके भई हमें आउट भी होना है हर्षल पतेल रबाडा और रहुल चाहर इनकी बैटिंग यह इंपक्ट अरस दिप सिंग और परब शिमरंद सिंग बोलिंग और देख लेते हर्षल पतेल तीन विकेट रबाडा तीन हर प्रित बरार तीन अरस दिप सिंग दो सैम करन एक और रहुल चाहर एक देखो एक विकेट और यहां परन देखो सैम करन के 63 और 23 तो वही एक अच्छा ओप्सन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मीनी जील में और दो तीन मेंबर में अब दोस्तों आपको टीम दूँगा में दो और तीन मेंबर की हमारे पास कई ओप्सन है विकेट की प्रमे राहुल, निकोलस पूरन, क्युवंटन डिकोक पर अब सिमरान सिंग, इंपक्ट, जितेश सर्मा तो मुझे सबसे से प्यापर लग रहे हैं लोग के इस राहुल उसके बाद हैं निकोलस पूरन निकोलस पूरन को मैंने लिया है अगर रंचे जवा तो मैं इसको निकालके यहाँ पर जितेश को रख लूँगा उसके बाद क्युवंटन डिकोक ये हैं इंपक्ट, जितेश सर्मा इनको भी आप रख सकते हो जितेश सर्मा बहुत ही तगड़ी पारी खेलती चोके छके माणने के लिए मसूर है लास्ट मैच में 27 रंगा स्कोर किया बैटर में सिर्फ एक ही बैटर को लूँगा मैं सिखर डवन आप चाओ तो जोनी को ले सकते हो देवदत पाडिकल इनको भी आप ले सकते हो जिन्होंने लास्ट मैच में जिरो किया था जिरो वाला हीरो बन सकता है उसके बाद काईल माईरस को टीम खिलाने रही उसके बाद ये कुछ खिलारी है अगर खेलेंगे तो आपको मताँगा टेलेगरम में दी पकुड़ा ये इमपैक्ट है इन्होंने 26 बनाए थे उसके बाद अथरवताईडे टीम से बार है आईस बदोनी ये आये थे नमबर 4 पर और एक रन बनाया था लास्ट सिजन में ये इमपैक्ट हुआ करते थे और ससांक सिंग इनको ये आप ले सकते हो सिर्फ बैटिंग बैटिंग करेंगे कोई दिक्कत की बात नहीं ये नहीं कि मैंने नहीं रखा तो आप मत रखो रखो भाई क्योंकि आपर देवदत पाडिकल नमबर 3 प्यारे आल राउंडर में देखते हैं सैम करन मारकस टोनिस लास्ट मैस में मारकस टोनिस साथ नमबर प्याए थे तीन रन बनाए बोलिंग इनको मिली नहीं सिकंदर रज्जा अगर सिकंदर रज्जा पंजाब की टीम से खेलते हैं तो भाई मज़ा आएगा कैप्टन वाइस कैप्टन का सेफ प्लेर कुरूनल पांडिया आठ नमबर प्यारे हैं और बैटिंग ओरडर बहुत नीचे है और तो आपको च्यार तो पूरी देंगे फिलाल दो तीन मेंबर की टीम है रखना पड़ेगा भाई पूरे च्यार आउर डाल रहे हैं और सेफ हैं लियाम लिविंश्टन आज मैं इनको ड्रोप करने की सोच रहा हूँ बोलिंग करनी रहें बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं वाई च्यार नमबर पर रंचेज में थोड़ा सा मुश्किल हो जाए लेकिन जील में रखना रंचेज में उसके बाद केस वोक्स टीम से बार हैं तो हमारी टीम से बार हैं रिसी देवन बहुत बढ़िया आज राउंडर हैं तो इनका यूज़ करना सही इंपक्ट में उसके बाद प्रेरेक मंग करने हैं खेलें का चांस बहुत कम हैं अब चार बोलर बच गई हर्षल रवी विश् मोशिन खान रबाड़ा इन में से किसी को ले सकते हो आपको और खिलाड़ी के वाएं बताता हूं अरस दिफ सिंग यह इंपक्ट हैं सिर्फ बोलिंग बोलिंग करेंगे नवी नुलक हर प्रित बरार उसके बाद राहुल चाहर उसके बाद यस्ठाकुर उसके बाद कोई प अमित मिस्रा अनुभवी बोलर है यह और आए प्यल में बहुत अच्छे विकेट निकाली हैं पतानी बैंस पर क्या कर रहे हैं शेमार जोसफ देखते बहें कभी इनको मोका मिलता है तो हमको च्यार चाहिए बोलर देखो भई अगर हरशल पटेल पहले बोलिंग करेगा तो एक मिला है उसके बाद मैंने रखा रबाड़ा को रबाड़ा कर देगा कबड़ा तीन विकेट लिये थी इन्होंने दो में चुमे उसके बाद मैंने आपर लिया नवी नुलक को हमारे पास कितने ओप्सन बच गे महसीन खान रखना चाहते हो आप इनको तो रखो भाई इन इन्होंने विकेट एक निकाला है अरास डिफ सिंग दो विकेट हर परित बराड तीन विकेट हर परित बराड इनका एक फाइदा है ये आठ नमर पियारें तो थोड़ा वह थीट लगा देते हैं तो आपको और कोई बोलर एड करना है तो आप किसी विकेट कीपर को बनाए थे सबसे सेफ ऑफसे ने सीवी सी की निकोलास पूरन अगर पहले बैटिंग हो तो आख बंद करके जियल में मीनी जियल में कैप्टन ठोक देना उसके बाद सेम करन का स्लेक्षन 31% है तो आप सबसे मैं एक बात कहना चाहूँगा सेम करन को सीवी सी कर देना दो तीन में में उसके बाद यहां पर देखो नवी नुलक डैथ में बोलिंग डैथ में डैथ में और एक और विश्नोई ने डैथ में किया था तो कैप्टन वाइ आइस कैप्टन जो आप कमन करें जैसे राहूल है यह है अब अपनी टीम देख लेते हैं लोकेस निकोलस पूरन क्वेंटन डिकोक अगर आपको जीतेश चाहिए तो ले सकते हो शिखर दवन शैम करन मारकेस्टोनिस कुर्णल पांडिया रबाड़ा भीष्टनोई हर्शल पटेल नवीनुलक दो तिन मेंबर के लिए सबसे ज़ेफ मुझे ये लग रहे है और मीनी जीयल के लिए एक तो हैं शैम करन उसके बाद ये खिलाड़ी सबसे ज़ेफ हैं मीनी जीयल के लिए देखो यहां पर आकर बोलिंग आजा ना पहली आपर तो हर्शल पटेल बैस्ट सीवी से मीनी जीयल में और लखनव की बोलिंग आजाए तो नवीनुलक सेफ हैं डैफ में बोलिंग करेंगे तो भई आपको वीडियो कैशी लगी कोमेंट करना हां जीयल में मेगा जीयल में निकोलस पूरण को मत बूलना भई चाहे पहले बैटिंग हो चाहे बाद में बैटिंग हो ये प्लेर तो भई बहुत मारता है बहुत मारता है तो आपको वीडियो कैसे लगी कोमेंट करके जरूर बताना अगले वीडियो में आपसे जल्द होगी मुलाकात